गाइस अभी कुछ दिन पहले Android to PC screen mirroring करने के लिए मैंने ये एक यूजर इंटरफेस बनाया था ScrCPy के लिए। इस यूजर इंटरफेस की मदद से आप लोग Android to PC screen mirroring कर सकते हो बड़े आसानी से। आप वाया यूएसबी केबल भी screen mirroring कर सकते हो, वायरलेसली भी कर सकते हो। अब जो लोग ऑलरेडी इसको यूज़ कर चुके हैं, एक बार ट्राई कर चुके हैं, कुछ कुछ लोगों को screen mirroring करने में दिक्कत आ रही थी, कुछ कुछ एरर्स आ रहे थे, तो वो सारे एरर्स को सॉल्व कैसे करना है ये इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और एक मैंने अपडेट भी कर दिया इस सॉफ्टवेयर को, सो that वो जिसको भी आईपी वायरलेस mirroring करने के लिए आईपी नहीं दिखाई दे रही थी यहाँ पे, तो उसको अब आईपी वगैरह भी प्रॉपरली दिखाई देगी। और फिर भी अगर नहीं दिखाई देती है, समझ लो अगर आपको कोई एरर आता है या फिर नहीं दिखाई देती है, तो उसको सॉल्व कैसे करना है और आपको वायर्ड और वायरलेस mirroring करना कैसे है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलो फटाक से आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। तो देखो, सबसे पहला काम तो आपको ये करना है, अगर आपने ये सॉफ्टवेयर को मेरी पुरानी वीडियो देख के यूज़ किया है एक भी बार तो अच्छी बात है, फिर कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखी है मेरी ये वाली वीडियो, तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो को भी देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद में, सो that आपको ये वीडियो में भी कुछ क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे और उस वीडियो में भी कुछ क्वेश्चन जो है वो क्लियर हो जाएंगे, डाउट्स वगैरह कुछ रहेगा तो वो क्लियर हो जाएगा अपने आप, ठीक है। अब सेकंड स्टेप आपको क्या करना है, अब अगर आपने इसको पहले डाउनलोड किया हुआ है इस सॉफ्टवेयर को तो उसको डिलीट कर देना है, अपने पीसी से हटा दो। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जो सबसे ऊपर लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन में, वहां पे क्लिक करने के बाद में आप लोग इस वेबसाइट पे आ जाओगे। इस वेबसाइट पे आने के बाद में नीचे स्क्रॉल करना है आपको और यहाँ पे डाउनलोड नाउ बटन पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद में आपका अपडेटेड सॉफ्टवेयर जो है वो डाउनलोड होने वाला है, जो मैंने अभी अभी आज ही अपडेट किया है वो डाउनलोड होगा यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। तो यहाँ पे डाउनलोड नाउ पे क्लिक करके आपको वो डाउनलोड कर लेना है। अब मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आप जिप फाइल डाउनलोड करोगे, उसको आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो यहाँ पे एक फोल्डर मिल जाएगा आपको, उसको ओपन करोगे तो उसके बाद में उसके अंदर एक और फोल्डर आपको मिल सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना S C R C P Y G U I by exposure dot E X E, ये जो ई एक्स ई आपको दिखाई देगा इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करके इसको रन कर लेना है। ऐसा लाल कलर का ऐसा पॉपअप आएगा विंडोज प्रोटेक्टेड your PC, या फिर कोई भी कलर का पॉपअप आएगा कि भाई विंडोज प्रोटेक्टेड your PC, ये वायरस वायरस हो सकता है, तो डरने की कोई बात नहीं है, वायरस वायरस नहीं है। आप सिंपली मोर इन्फो पे क्लिक कर सकते हो और रन एनीवे पे क्लिक कर सकते हो और इस सॉफ्टवेयर को डायरेक्ट रन कर सकते हो, ठीक है। तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, ये इंटरफेस ओपन होने के बाद में अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अपना फ़ोन जो है, अपने फ़ोन को यूएसबी केबल से कनेक्ट कर लेंगे अपने पीसी के साथ में। तो ये मैंने कर लिया, यहाँ पे यस कर लिया मैंने, वो डेटा ट्रांसफर वगैरह वो मैंने पुरानी वीडियो में बताया है, सारी बेसिक चीज़ें, वो वीडियो देख लेना अगर आपको बेसिक नहीं पता है तो। तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर लिया अपने फ़ोन को। उसके बाद यहाँ पे मैं बिटरेट सेलेक्ट कर लूँगा और अब यहाँ पे मैं शो कनेक्टेड डिवाइसेस पे क्लिक करूँगा। जैसे यहाँ पे शो कनेक्टेड डिवाइसेस पे हम क्लिक करेंगे, थोड़ा सा कुछ सेकंड वेट करना है, चार पाँच सेकंड। उसके बाद में यहाँ पे आपको आपका जो भी डिवाइस कनेक्टेड रहेगा आपके पीसी से यूएसबी केबल की मदद से, वो यहाँ पे दिखाई देगा और सामने आईपी एड्रेस दिखाई देगा। अब देखो, आईपी एड्रेस आपको तभी दिखाई देगा उस फोन के नाम के आगे जब आपका फोन सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड रहेगा जिस Wifi Router से आपका पीसी भी कनेक्टेड है, ठीक है। तो सेम Wifi Router से आपका पीसी और आपका फोन कनेक्टेड रहना चाहिए, तब ये आपको यहाँ पे आईपी दिखाई देगा। ऐसे आपके डिवाइस का कुछ तो मॉडल नंबर वगैरह दिखाई देगा और आगे यहाँ पे आईपी दिखाई देगा, ठीक है। अगर नहीं दिखाई देता तो भी आपको क्या करना है, तो समझ लो यहाँ पे तो मुझे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे वो आईपी जो है वो फिल हो जाएगी।
आपको सबसे पहला काम यहाँ पे एनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक कर लेंगे हम लोग। यहाँ पे वायरलेस Mirroring इनेबल लिख के आ जाएगा। उसके बाद में हम लोग सिंपली स्टार्ट वायरलेस Mirroring पे क्लिक कर सकते हैं और वायरलेस Mirroring जो है वो हमारी यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे रियल टाइम में हमारी वायरलेस Mirroring जो है वो शुरू हो चुकी है। अब समझ लो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको यहाँ पे आईपी नहीं दिखाई दे रही है, आपने सब करेक्ट किया बट स्टिल यहाँ पे आपको आईपी नहीं दिखाई दे रही है, नो आईपी एड्रेस अवेलेबल है, कुछ तो एरर बता रहा है, तो आपको क्या करना है, आईपी एड्रेस देखने के लिए आपके फ़ोन में यहाँ पे अपने आपके फ़ोन में आपको अपना जो ये वाईफाई की सेटिंग्स रहती है इसमें आपको जाना है। तो यहाँ पे मैं इस अपने वाईफाई की सेटिंग में चले जाता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पे इस वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्टेड हूँ तो यहाँ पे मैं इस वाईफाई नेटवर्क के डिटेल्स में जाऊँगा, इन्फो पे सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करके, और यहाँ पे मैं नीचे थोड़ा सा अगर स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे मुझे आईपी एड्रेस दिखाई देगा, ठीक है, one ninety two point one sixty eight point zero point एक सौ एक। अब जरूरी नहीं है आपका अभी आईपी एड्रेस यही रहे, आपका अलग रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये मेरे फ़ोन का लोकल आईपी एड्रेस है तो वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यही सेम आईपी एड्रेस आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है मैन्युअली और उसके बाद आपको यहाँ पे एनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक कर देना है। ये क्लिक कर, करते हुए आपको ये ध्यान देना है एनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक करते हुए कि आपका फ़ोन यूएसबी केबल थ्रू आपके पीसी के साथ में कनेक्टेड रहना चाहिए, यूएसबी डीबगिंग इनेबल्ड रहना चाहिए और फाइल ट्रांसफर वाला ऑप्शन जो है वो आपने सिलेक्ट करके रखना चाहिए, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको ध्यान देना है, तभी आप एनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक करोगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा अगर आपको यहाँ पे आईपी नहीं दिखाई दे रही है। एक और प्रॉब्लम, एक और प्रॉब्लम लोग फेस करते हैं और मुझसे कमेंट करके पूछते हैं भाई नॉट रिस्पॉन्डिंग बता रहा है। जैसे अभी देखो यहाँ पे मेरा Mirroring शुरू है, यहाँ पे मैं होम कर देता हूँ पहले तो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे screen mirroring मैंने स्टार्ट कर दिया, बट अगर मैं इस विंडो पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये नॉट रिस्पॉन्डिंग बताने लग जाता है और यहाँ पे लोडिंग वाला आइकन जो है हमारा आने लगता है। अगर ये ऐसा आ रहा है तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली यहाँ पे क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, ये बताएगा not responding, direct close the program पे क्लिक कर दो आप लोग और यहाँ पे कैंसिल पे क्लिक कर दो, बस सिंपल हो गया, वो क्लोज हो जाएगा, नॉट रिस्पॉन्डिंग वाला कोई झंझट ही नहीं, आप, आपका Mirroring जो है वो स्टार्ट ही रहेगा, Mirroring में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब देखो एक और चीज मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आपके पीसी में दो फोन कनेक्टेड है समझ लो, ठीक है, आपने दो एंड्रॉइड फोन को यूएसबी केबल थ्रू अपने पीसी के साथ में कनेक्ट कर रखा है, उसके बाद यहाँ पे आप शो कनेक्टेड डिवाइसेस पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे दो डिवाइस दिखाई देंगे। जैसे जो मेरा डिवाइस पहले से कनेक्टेड था उसकी ये आईपी थी और जो मैंने अभी एक और डिवाइस कनेक्ट कर लिया उसकी आईपी यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। तो आईपी तो यहाँ पे आपको दो डिवाइसेस की दिखाई देगी। आप यहाँ पे कोई भी डिवाइस को ऐसे सिलेक्ट कर लोगे तो उसकी आईपी यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद आप इनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एरर बताएगा more than one device slash emulator connected. अगर ये एरर आपको बता रहा है तो आपको एक डिवाइस को डिस्कनेक्ट कर देना है, दो डिवाइसेस को एक साथ अपने पीसी के साथ में कनेक्ट नहीं करना है, वरना यहाँ पे Mirroring में एरर आएगा, यहाँ पे एरर वो दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक टाइम पे आप एक ही कोई एंड्रॉइड फोन की Mirroring कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली मैं एक फोन को निकाल दे रहा हूँ यहाँ से, उसके बाद में यहाँ पे मैं फिर से अपना पहले वाले फोन की आईपी डाल देता हूँ, इनेबल वायरलेस Mirroring पे क्लिक करता हूँ। अभी भी यहाँ पे एरर आ रहा है। अगर आपको फिर भी एरर आ रहा है, यहाँ पे कोई दिक्कत हो रही है, कोई भी यहाँ पे वायरलेस Mirroring रिलेटेड एरर आ रहा है, तो आपको क्या करना है, एक बार यहाँ पे reset server for wireless mirroring वाला जो ऑप्शन है इसको यहाँ पे क्लिक कर देना है, एडीबी सर्वर किल्ड का पॉपअप आ जाएगा, ओके कर देना है, बस। अब इतना काम आप लोगों ने कर दिया। उसके बाद में आपको इस इंटरफेस को आप चाहो तो यहाँ पे रीस्टार्ट कर लो, तो यहाँ पे मैं रीस्टार्ट ही कर लेता हूँ, ये ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो यहाँ पे मैं फिर से इसको ओपन कर लेता हूँ और रीस्टार्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे रीस्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे मैं फिर से शो कनेक्टेड डिवाइसेस पे क्लिक करूँगा दो तीन सेकंड वेट करूंगा, तीन चार सेकंड, उसके बाद में हमारी यहाँ पे जो हमारा जो एक ही फ़ोन कनेक्टेड है उसकी आईपी आ जाएगी, उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे, वो आईपी यहाँ पे फिल हो जाएगी। एनेबल वायरलेस mirroring पे क्लिक करूंगा, वायरलेस mirroring एनेबल्ड हो चुका है सक्सेसफुली। बिटरेट सिलेक्ट कर लूंगा, जितना भी बिटरेट सिलेक्ट करना है, स्टार्ट वायरलेस mirroring पे क्लिक करूंगा, वायरलेस mirroring स्टार्ट हो जाएगी। और बाकी तो आपको पता ही है वायर्ड mirroring आपको करना है तो बस यहाँ पे सिंपली बिटरेट सिलेक्ट करके स्टार्ट mirroring वाया यूएसबी आप पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका mirroring वाया यूएसबी भी आपका शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो काफ़ी ज़्यादा मुझसे लोग पूछते हैं, कमेंट करते हैं वीडियो के नीचे कि भाई हम लोग जब भी अपने गेम में इन गेम माइक ऑन करते हैं तो हमारा जो इन गेम साउंड है वो हमारे पीसी पे नहीं जाता है, हमारे फ़ोन के स्पीकर से ऑडियो बजने लगता है। इन गेम साउंड हमारे हेडफोन में नहीं आता, स्पीकर से बजने लग जाता है। और क्या हम लोग अपने टीममेट से बात कर सकते हैं या नहीं इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए? तो मैं आपको क्लियरली बता दूं भाई, देखो अगर आप इसको mirroring के लिए यूज़ कर रहे हो तो आपके फ़ोन में थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक रहना चाहिए अगर आप इन गेम माइक ऑन करना चाहते हो तो, ठीक है। अगर आप इन गेम माइक ऑन नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक नहीं रहेगा तो भी चलेगा। बट अगर आप इन गेम माइक ऑन करना चाहते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम तो यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक आपके फोन में रहना चाहिए। उसके अंदर आपको Aux Cable लगाना है और वो Aux Cable आपको अपने पीसी में लगाना है, लाइन इन पोर्ट में या फिर माइक वाले पोर्ट में, ठीक है। वो Aux Cable वाला सेटअप कैसे करते हैं वो मैंने पुरानी वीडियोस में बताया, उसकी भी लिंक चाहे तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो देख के आप Aux Cable का सेटअप देख सकते हो। But without three point five M M jack, without aux cable आप लोग ये इन गेम माइक ऑन नहीं कर सकते। ऑन कर सकते हो बट वो प्रॉपरली काम नहीं करेगा, आपका गेम साउंड जो है वो स्पीकर से आने लग जाएगा या फिर कुछ ना कुछ दिक्कत आपको फेस करनी पड़ेगी। तो अगर आपके फ़ोन में थ्री पॉइंट फाइव एम एम का पोर्ट नहीं है तो आप इन गेम माइक ऑन नहीं कर सकते लाइव स्ट्रीम करने के दौरान, screen mirroring करने के दौरान, ठीक है। अब आप सोचोगे कि हम कनेक्टर लगा के कर सकते हैं क्या वो U S B C to three point five M M का, तो नहीं, वो कनेक्टर भी लगा के आप लोग नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो आपको मैं क्लियरली बता देता हूँ, तो पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं हो कनेक्टर्स वगैरह में। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद में आपकी सारी प्रॉब्लम इस screen mirroring software रिलेटेड जो है वो सब सॉल्व हो जाएगी। आप लोग जाओ फिर से डाउनलोड करो ये सॉफ्टवेयर को और ट्राई करके देखो, अगर अच्छे से काम कर रहा है अब आपके लिए तो इसको यूज़ करो, अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो वापस से डिलीट कर देना, ठीक है। और बस इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।